Hello guys, welcome to Techie Yasser YouTube channel. And guys finally iQOO ने अपने Z eight five G smartphone को जो है Launch कर दिया है। स्पेक्स भी आ चुके हैं, प्राइस पॉइंट भी आ चुकी है, सारी चीजों के बारे में बताने वाला हूँ। अपने ऑनेस्ट ओपिनियन भी आप लोग के साथ में शेयर करूंगा। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, बिना टाइम वेस्ट करे फटाफट से आपको iQOO Z eight five G smartphone के कंप्लीट स्पेक्स बता देता हूँ। Build design and first look अगर हम बात करें, बैक पैनल देखोगे डुअल कैमरे का सेटअप है, फ्लैश है, ओ I S की ब्रांडिंग है, iQOO की ब्रांडिंग है। दिखने में फोन काफी जबरदस्त है, टिपिकल iQOO वाला डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको six point six four inch का एक सेंटर पंच होल के साथ में one twenty hertz refresh rate के साथ में एक I P S display यहाँ पर दिया गया है। रैम एंड रोम की अगर हम बात करें, टोटल ये तीन वेरिएंट में Launch करा गया है। Eight two fifty six G B से बेस स्टार्ट होता है, then आपको twelve two fifty six G B देखने को मिलता है, then twelve five one two G B वाला वेरिएंट देखने को मिलता है। डुअल सिम का सपोर्ट है, साथ ही में U F S three point one का storage type and L P D D R five वाला रैम टाइप यहाँ पर दिया गया है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें, जो कि स्मार्टफोन का सबसे बड़ा हाईलाइटिंग फीचर है, क्योंकि यहाँ पर आपको मीडियाटेक का Dimensity eighty two hundred वाला एक फाइव जी चिपसेट मिलता है, जो कि फोर एन एम टेक्नोलॉजी बेस्ड है। एंटूटू स्कोर की अगर हम बात करें, साढ़े नौ लाख के ऊपर का आपको देखने को मिलता है। तो परफॉर्मेंस ये प्राइस पॉइंट पे इंसेन लेवल की iQOO ने यहाँ पर प्रोवाइड कराई है। कैमरास की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको बैक में डुअल कैमरे का सेटअप मिल जाता है। सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है with O I S, then two megapixel का एक डेप्थ सेंसर है, जबकि सिक्सटीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। Android version and you आई की अगर हम बात करें तो Android thirteen out of the box मिल जाता है। चाइना में ये ओरिजिन ओ एस पे रन करता है, इंडिया में अगर आया तो ये आपको फन टच ओ एस पे देखने को मिलेगा। सेंसर्स यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाते हैं, including side mounted fingerprint scanner, face unlock का feature, three point five headphone jack का सपोर्ट भी यहाँ पर दिया गया है। बैटरी लाइफ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगेन आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है टाइप सी पोर्ट के साथ में। डिवाइस सपोर्ट करता है इंसेन वन ट्वेंटी what की फास्ट चार्जिंग को and out of the box आपको फास्ट चार्जर भी देखने को मिल जाता है। सो गाइस ये ओवरऑल यहाँ पर आपको कंप्लीट स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं iQOO Z eight five G smartphone पे। तो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज के बारे में, जो कि स्मार्टफोन का सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी बनाती है, वो है ये स्मार्टफोन की प्राइस पॉइंट, जो eight G B RAM two fifty six G B storage variant है। चाइना मार्केट में Launch करा गया है one six double nine yuan में, जो कि इंडियन प्राइस पॉइंट में अगर आप कन्वर्ट करते हो अप्रॉक्सीमेटली उन्नीस हजार रुपए के आसपास आ जाता है। उन्नीस हजार रुपए में अगर आप देखोगे डिजाइन बढ़िया है, डिस्प्ले आप कह सकते हो क्या एमोलेड नहीं है, ये आप बोल सकते हो ड्रॉबैक है। उसके अलावा Dimensity eighty two hundred, U F S three point one, L P D D R five RAM, कैमरे में ओ I S मिल जाता है, सेंसर्स वगैरह में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, बड़ी battery, one twenty watt charging, insane value for money smartphone China market के लिए Launch करा गया है। I wish कि यहाँ पर iQOO ये स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में भी अगर एग्रेसिव प्राइस पॉइंट पर लाते हैं, बहुत सारे स्मार्टफोन्स को यहाँ पर ये किल कर सकता है। वैसे गाइस आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना iQOO Z eight five G smartphone के ओवरऑल स्पेसिफिकेशन फर्स्ट लुक आपको कैसे लगे, एंड आपके हिसाब से जब भी ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में Launch होता है इसका इंडिया प्राइस पॉइंट क्या होना चाहिए, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो I hope कि पसंद आई होगी, एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.